हेलो गाइस, आज हम इस Python के मॉड्यूल में देखेंगे कि एक नंबर गेसिंग का प्रोग्राम कैसे बनाएंगे। देखिए नंबर गेसिंग का प्रोग्राम क्या होता है, एक बार मैं आपको क्लियर कर देता हूं। देखिए यहाँ पे एक कंप्यूटर क्या करेगा, एक Random Number जनरेट करके देगा और एक यूजर, मतलब आप क्या करोगे, इनपुट दोगे। यूजर का जो इनपुट होगा वो कंप्यूटर के नंबर, नंबर से क्या करना है, अपने को कंपेयर करना है। मान लीजिए कि आपने कोई इनपुट दिया 50 और कंप्यूटर ने जनरेट करके दिया 25, तो आपको वहां पे दिखाना है कि आपका नंबर क्या है, हाई है कंप्यूटर के नंबर से। अगर आपका नंबर लो है तो कंप्यूटर के नंबर से लो है, और अगर आपका नंबर और कंप्यूटर का नंबर बराबर है तो आप यहाँ पे दिखाएंगे कि आपका नंबर और कंप्यूटर का नंबर क्या है, बराबर है। ये तीन केस हो सकते हैं। इन तीनों केस को क्या करना है, अपने को रिप्रेजेंट करना है, और उसके लिए जो आप मॉड्यूल यूज करेंगे वो आप Random Module यूज करेंगे, क्योंकि Random Module से कंप्यूटर जो जनरेट करके नंबर देगा वो रैंडम के थ्रू ही आएगा। यूजर तो क्या करेगा, इनपुट दे देगा, मगर कंप्यूटर को जो जनरेट करना है वो किसके थ्रू आने वाला है, रैंडम के थ्रू आने वाला है। तो यहाँ पे हम Random Module का यूज करके number guessing game को क्या करने वाले हैं, बनाने वाले हैं। इसमें क्या लॉजिक होगा, क्या प्रोसेस होगा, वो सारी चीजें आपके सामने मैंने अभी बता दी। इसको हम प्रोग्राम में क्या करेंगे, टाइप करेंगे और आपके सामने डिस्प्ले करेंगे कि आप इस प्रोग्राम को बनाएंगे कैसे। तो इसके लिए देखिए मैंने प्रोग्राम बना के रख रखा है, मैं एक बार उसको रन करके आपको दिखाता हूं कि वो चल किस प्रोसेस से रहा है। फिर मैं आपको पूरा प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा कि आप नंबर गेसिंग का प्रोग्राम बनाएंगे कैसे। बहुत सिंपल है, बस आपको स्टेप फॉलो करने हैं और थोड़ा सा लॉजिक लगाना है। जैसे ही आप लॉजिक को इंप्लीमेंट कर देंगे आपका number Guessing का प्रोग्राम बन जाएगा। तो चलिए हम पहले उसको रन करके देखते हैं जो मैंने पहले से बना रखा है। देखिए देखिए हमारी कमांड प्रॉम्प्ट है जहां पे हम क्या करते हैं, रन करते हैं। तो मैं एक बार इसको यहाँ पे क्या करता हूँ, रन करता हूँ। प्रोजेक्ट डॉट पी वाई नाम से फाइल बनाई है। ये एंटर योर नंबर का मतलब है आप यहाँ पे अपना नंबर दीजिए कि आप कौन सा नंबर गेस कर रहे हैं। और एक चीज और है, कंप्यूटर भी नंबर क्या कर रहा होगा, जनरेट कर रहा होगा इंटरनली रैंडम का यूज करके। तो मैंने यहाँ पे गेस किया कि मैं 60 गेस कर रहा हूं और मैं यहाँ पे एंटर दे रहा हूं। तो जो कंप्यूटर ने नंबर गेस किया वो देखिए 64 है और जो आपने नंबर गेस किया वो 60 है। तो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया your guess number is too low, मतलब आपने जो नंबर को गेस किया वो कंप्यूटर के नंबर से क्या है, छोटा है। अगर मैं आ, कोई और नंबर यहाँ पे गेस करता हूँ, मान लीजिए मैंने 90 गेस किया और कंप्यूटर ने यहाँ पे क्या दिया, 71 दिया। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है your guess number is too high, मतलब आपका गैस जो है वो कंप्यूटर के गैस से बड़ा है। या तो इक्वल हो सकता है, तीन ही केस हो सकते हैं, या तो नंबर इक्वल होगा, या नंबर क्या होगा, छोटा होगा, या नंबर बड़ा होगा। इन तीनों केस में कोई भी केस मैच करता है वो आपको आपके सामने क्या करना है, आउटपुट में डिस्प्ले करना है। उसी को हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली रिप्रेजेंट करेंगे, जिससे आपके सामने क्लियर हो कि मैं रैंडम का यूज करके एक छोटा सा number Guessing का प्रोजेक्ट कैसे बनाऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए मैंने यहाँ पे एक फाइल बना के रख रखी है प्रोजेक्ट वन डॉट पी वाई। सबसे पहला काम है आपको इंपोर्ट कर लेना है Random Module को। तो रैंडम मैंने बताया था कि रैंडम एक इनबिल्ट मॉड्यूल है, पहले से बिल्ट इन मॉड्यूल है जो Python के अंदर क्या है, बना हुआ है। ये अपने को बहुत सारे फंक्शंस देता है, मैंने फंक्शंस क्लियर करा रखे हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सी नंबर नाम का वेरिएबल लेता हूँ। सी नंबर रिप्रेजेंट हो रहा है यहाँ पे अ कंप्यूटर नंबर। रैंडमली नंबर को गेट करना, तो यहाँ पे आप रैंडम के थ्रू नंबर को क्या करेंगे, लेंगे। तो यहाँ पे Random Module का यूज करना और यहाँ पे रैंड रेंज का यूज करना है।
और रैंड रेंज फंक्शन आपको पता ही है कि एक रेंज के बीच में कोई भी Random Number जनरेट करके दे देगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा वन से लेके मुझे वन जीरो वन, मतलब वन से लेके हंड्रेड तक के बीच में कोई भी एक Random Number आपको मिल सकता है सी नंबर वेरिएबल के अंदर। तो ये हो गया कंप्यूटर के नंबर का लॉजिक। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे यूजर से इनपुट लूंगा कि यूजर भी तो कोई इनपुट देगा ना, वो गैस करना चाहता है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यूजर इनपुट करके एक वेरिएबल ले लेता हूँ, देखिए, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ एंड, और मैं यहाँ पे इनपुट करके यूज करता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ एंटर योर नंबर, जिससे पता रहे कि यूजर क्या नंबर क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है। देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ एंटर योर नंबर। देखिए यहाँ पे दो वेरिएबल बनाए हैं, पहला वेरिएबल है जो कंप्यूटर जनरेट करके दे रहा है और दूसरा वेरिएबल है जो यूजर क्या कर रहा है, इनपुट दे रहा है। अब अपने को क्या करना है, अपने को बस if else की कंडीशन लगानी है। यहाँ पे हम इफ कंडीशन लगाते हैं, इफ अगर यूजर इनपुट, यूजर इनपुट का मतलब है जो यूजर इनपुट दे रहा है अगर वो ग्रेटर देन है सी नंबर से, मतलब कंप्यूटर के जनरेट नंबर से ग्रेटर देन है, तो आप यहाँ पे प्रिंट कर दीजिए जो भी आपको मैसेज करना है, योर गेस्ट नंबर, मैं यहाँ पे लिखता हूँ your guess number is too high, क्योंकि अपना गेस्ट नंबर क्या है, हाई है कंप्यूटर के नंबर से। तो मैंने यहाँ पे मैसेज यही लिख दिया कि आपका जो गेस्ट नंबर है वो क्या है, कंप्यूटर के नंबर से हाई है। ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। अब देखिए अगर मान लीजिए एक केस ये हो सकता है कि आपका नंबर छोटा भी हो सकता है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एलिफ लगाता हूँ। एलिफ का मतलब यह है कि मैं यहाँ पे कंडीशन को रिवर्स कर देता हूँ, और सी नंबर ग्रेटर देन क्या है, यूजर इनपुट। तो मैं यहाँ पे कॉलन लगा के यहाँ पे लिख देता हूँ कि प्रिंट करके कि आपका जो नंबर है वो लो है, मतलब कंप्यूटर के नंबर से क्या है, लो है। यहाँ पे टू हाई कर देता हूं और यहाँ पे टू लो कर देता हूं। एक मैसेज है जो आप क्या करेंगे यहाँ पे दिखाएंगे। देखिए अब देखिए जो अभी केस हो सकता है, दो केस तो हो गए, या तो आपका नंबर क्या होगा, बड़ा होगा, क्लियर है, या आपका नंबर क्या होगा, छोटा होगा कंप्यूटर के नंबर से, या तीसरा केस हो सकता है आपका नंबर क्या हो सकता है, बराबर हो सकता है। तो तीसरे केस में आपको एलिफ लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दो केस तो क्लियर है, एक छोटा एक बड़ा, तो तीसरा केस ऑटोमेटिक है कि वो बराबर का ही होगा। और आप यहाँ पे लिख देंगे कि your guess number is equal. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि आपका गेस नंबर क्या है, इक्वल है किसके, कंप्यूटर के नंबर से। और साथ में मैं यहाँ पे क्या करता हूं, प्रिंट भी कर देता हूं जो कंप्यूटर जनरेट करके दे रहा है नंबर। तो मैं यहाँ पे कंप्यूटर नंबर करके एक बार यहाँ पे ले लेता हूं जिससे आप समझ जाएं। मैंने यहाँ पे कंप्यूटर नंबर करके और यहाँ पे कंप्यूटर का जो नंबर है जो रैंडम के थ्रू आ रहा है सी नंबर, यहाँ पे क्या कर दिया, रख दिया, और तीनों में रख दिया, जिससे आपको पता चल जाए कि तीनों केस में क्या क्या नंबर आए थे, और जिससे आप इसको इंप्लीमेंट कर पाए और समझ पाए। क्योंकि ये प्रोग्राम में सब कुछ आपको क्लियर होना चाहिए, एक एक लाइन आपके सामने क्लियर होनी चाहिए कि पहले Random Module यूज किया, फिर मैंने एक Random Number जनरेट किया जो कंप्यूटर ने क्या किया, Random Number जनरेट करके दिया वन से हंड्रेड के बीच का, फिर मैंने यूजर से इनपुट लिया और जो यूजर का इनपुट है अगर वो ग्रेटर देन है किससे, सी नंबर से, तो कंप्यूटर का नंबर क्या था वो पहले दिख जाए, और फिर मैसेज आ जाए कि योर जो Guessing नंबर है वो हाई है। अगर आपका नंबर कंप्यूटर के नंबर से छोटा है, मतलब कंप्यूटर नंबर बड़ा है किससे, यूजर इनपुट से, तो क्लियर है कि कंप्यूटर नंबर आप दिखाइए और यहाँ पे लिखिए ये your guess number is too low.
नहीं तो तीसरा केस क्या है कि कंप्यूटर का नंबर क्या है वो दिखेगा और दोनों बराबर हो सकते हैं। तो ये अपना क्या हुआ, एक छोटा सा प्रोजेक्ट बन गया। अब मैं इसको रन करके दिखाता हूं जिससे आपके सामने चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। तो चलिए हम इसको क्या करते हैं, रन करते हैं कमांड पे, यहाँ पे चलते हैं और हमने फाइल क्या बनाई थी, देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूं Python अब प्रोजेक्ट वन डॉट पी वाई नाम से मैंने फाइल को क्या कर रखा है, बना रखा है। तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट वन डॉट पी वाई क्या करता हूँ, एंटर करता हूँ। अब आप अपना गेसिंग नंबर दीजिए, तो मैंने क्या क्या कहा, एटी एट जीरो। अब देखिए कंप्यूटर ने दिया 99, तो your guessing number is too low. अब कंप्यूटर तो कोई भी Random Number जनरेट करके दे सकता है। अब देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा 30 और कंप्यूटर ने दिया 81, फिर से आपका जो गेसिंग नंबर है वो क्या है, कम है। अब देखिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ, चलिए 99 दे देता हूँ और कंप्यूटर ने क्या दिया 51, तो आपका गैस नंबर यहाँ पे क्या है, हाई है। तो ये एक छोटा सा प्रोजेक्ट था जो हमने क्या किया, डेवलप किया, इंपोर्ट रैंडम का यूज करके रैंडम के थ्रू नंबर लिया, रेंड रेंज का यूज किया। रेंड रेंज में क्या किया हमने, एक रेंज पास की कि इस रेंज के बीच में यूजर इनपुट दे सकता है, उसके बेसिस पे हमने चेक किया कि यूजर इक्वल इनपुट दे रहा है, यूजर छोटा इनपुट दे रहा है, यूजर बड़ा इनपुट दे रहा है, उसके अकॉर्डिंग हमने प्रोग्राम को यहाँ पे क्या किया है, बनाया है। तो अभी के पार्ट में क्लियर हो गया होगा कि हम नंबर गेसिंग का प्रोग्राम बनाएंगे कैसे, अब क्या लॉजिक लगाएंगे। बहुत सिंपल है, if else की कंडीशन है, रैंडम ने एक Random Number जनरेट किया, उसके बेसिस पे पूरा लॉजिक क्या हो रहा है आपके सामने इंप्लीमेंट हो रहा है। तो आप इसको क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं और समझ सकते हैं। तो अभी के पार्ट में क्लियर है कि हम नंबर गेसिंग का प्रोग्राम कैसे बनाएंगे। Thank you so much guys.